आज हम बनाएंगे शादियों में बनने वाले बिल्कुल हलवाई जैसे मूँग दाल का हलवा, जिसको बनाना बहुत ही आसान होगा। आप मेरे तरीके से इसको बनाइएगा, हंड्रेड परसेंट इसका रिजल्ट अच्छा आएगा और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आप लोग को अच्छी लगेगी तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिएगा। Subscribe करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा,
क्योंकि Friends वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, इसलिए प्लीज़ Subscribe कर दीजिएगा चैनल को। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप मूँग दाल लिया है। जिस वजन के हिसाब से अगर देखा जाए तो ये ढाई सौ ग्राम मूँग दाल है। तो इसको मैंने स्ट्रेनर पे डाल दिया है। अब इसको अच्छे से दो से तीन बार पानी से वॉश करेंगे। तो आप लोग देखिए इसमें ना डस्ट होता है, तो इसको वॉश करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो
हाथों से अच्छे से मसलते हुए दाल को अच्छे से धो लेना है दो से तीन बार। धोने के बाद इसका पानी जो है हमें उसको फेंक देना है। जो एक्स्ट्रा पानी है उसको रहने देंगे, पाँच से छः मिनट तक इसको छोड़ देंगे और अपने आप ये पानी रिलीज़ कर देगा। तो आप लोग देख सकते हैं जितना भी पानी था वो रिलीज़ हो चुका है। अब एक कॉटन का कपड़ा लेंगे, चाहे टॉवल लेंगे, कुछ भी लेंगे और इसको फैलाते हुए पंखे के नीचे दस मिनट रख देंगे। दस मिनट में ये अच्छे से सूख जाएगा।
दस मिनट के बाद जब आप इसको छुएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि इसका पानी सूख चुका है। और बाकी जितना भी पानी अगर थोड़ा बहुत रह भी जाए तो इसको हम लोग क्या करेंगे, एक पैन ले लेंगे, पैन में इसको डाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में इसको हम लोग रोस्ट करेंगे। रोस्ट इसलिए करना है कि बाकी जितना भी इसमें मॉइस्चर है ना वो अपने आप चला जाएगा।
तो लो टू मीडियम फ्लेम में इसको पाँच से छः मिनट तक ऐसे ही रोस्ट करना है। तो आप लोग देख सकते हैं कि अभी दाल में बहुत मॉइस्चर है, तो जैसे जैसे हम लोग इसको रोस्ट करते जाएंगे वैसे वैसे देखिए मॉइस्चर उसका निकलता जाएगा। तो इस स्टेज पे मॉइस्चर निकल चुका है। दाल का कलर अच्छे से सुनहरा हो जाए तब तक ही हमें रोस्ट करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे दाल का कलर चेंज कर दिया है, तो आप लोग देख सकते हैं। अब क्या करेंगे ना, बीच में थोड़ा सा जगह बनाएंगे। तो आप लोग सोच रहे होंगे कि जगह क्यों बनाना है, तो आगे आगे मैं आप लोग को बताऊंगी कि ये जो जगह मैं बना रही हूँ ये किस लिए बना रही हूँ। अब क्या करेंगे ना, इसमें एक बड़ा चम्मच डाल देंगे सूजी और एक बड़ा चम्मच इसमें बेसन डालेंगे। ये दो चीज़ क्यों डालना है, ताकि हलवा का जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल थिक होकर के आएगा और ये खाने में भी बहुत टेस्टी लगेगा। सो Friends, ये जो छोटी छोटी टिप्स होती है ना, ये बहुत काम की होती है। तो मैंने ये वाला टिप्स आप लोग को बता दिया है। कभी भी मूँग दाल का हलवा बनाएंगे तो ये वाला टिप्स ज़रूर आप लोग अप्लाई कीजिएगा।
अब उसके बाद मिक्सी का जार ले लेंगे, उसमें सारा दाल ट्रांसफ़र करेंगे और पल्स पे चला करके इसका दरदरा सा पाउडर बनाएंगे। तो उसके बाद यहाँ पे देखिए एक बड़ा चम्मच देसी घी लेना है। फिर उसके बाद आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स है इसमें डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है काजू, उसके बाद इसमें पिस्ता डाल दिया है और मीडियम फ्लेम पे मैंने इसको रोस्ट कर लिया है। तो हल्का सा इसका कलर चेंज होने तक इसको रोस्ट कर लेंगे। अब क्या करेंगे, इसको एक प्लेट में निकाल करके साइड में रख देंगे।
उसके बाद उसी पैन में जो घी बच गया उसी में हम लोग दाल को डालेंगे और उसको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। दाल और घी मिक्स होना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे घी दाल में मिक्स हो रहा है, इसका कलर भी चेंज हो रहा है। तो आप लोग भी सेम इसी तरीके से कीजिएगा और इसको थोड़ा सा दबाते हुए कीजिएगा ताकि सारा घी इसमें अब्जॉर्ब हो जाए। तो अगर आप लोग को थोड़ा सा कम लगे तो आप लोग फिर से इसमें ऐड कर सकते हैं। अब क्या करेंगे ना, एक बड़ा कप ले लेंगे, उसमें भर के चीनी डाल देंगे। चीनी आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा कि आपको कितना मिठास चाहिए। तो मैंने एक कप इसमें चीनी ऐड किया है। अब एक कप मैंने यहाँ पे गर्म दूध डाला है। गर्म दूध इसलिए डाल देना है, बहुत सारे लोगों का ये कंप्लेन होता है कि हमारा दाल अच्छे से गला नहीं है, थोड़ा सा कच्चा वाला स्मेल आ रहा है और ये खाने में भी थोड़ा सा कच्चा लग रहा है। इसीलिए गर्म दूध को हम लोग इसमें डालेंगे। बिल्कुल खौलता हुआ दूध इसमें ऐड करना है और हल्का सा उसमें पानी भी ऐड कर देना है। अभी क्या करेंगे ना, पानी और दूध ऐड करने के बाद थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे और अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक पिंच जैसे फूड कलर डाला है, ऑरेंज कलर। फिर उसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं दूध हमारा यहाँ पे एकदम सूख चुका है। अब इस स्टेज पे क्या करेंगे ना, दो बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे। देसी घी ना मैंने यहाँ पे मेल्ट करके डाला है। अब क्या करेंगे, इसको मिक्स करेंगे। आप लोग देख सकते हैं कि इसका कंसिस्टेंसी कितना अच्छा आया है। घी डालने के बाद ना ये बिल्कुल रसीले वाले दिख रहे हैं, देख के ही मुंह में पानी आ रहा है, बाय गॉड। उसके बाद देखिए मैंने फिर से थोड़ा सा इसमें पानी ऐड किया है और पानी ऐड करते हुए इसको चलाया है ताकि मूँग दाल जो है बिल्कुल एकदम अच्छे से गल जाए। अब देखिए इस स्टेज पे पानी दूध दोनों ही सूख चुका है और साइड में घी रिलीज़ हो रहा है। तो उसके बाद मैंने फिर से इसमें देसी घी ऐड किया है। तो मेरे से तो रहा ही नहीं गया क्योंकि ये जो हलवा वगैरह होता है ना, ये देसी घी के बिना बिल्कुल अधूरा सा लगता है। तो मैंने इसमें भर भर के देसी घी ऐड किया है। आपको अगर नहीं पसंद तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप लोग को पसंद नहीं होगा। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनको देसी घी बहुत अच्छा लगता है, तो उनमें से मैं भी हूँ, आप लोग भी होंगे I am sure. तो देसी घी ऐड करने के बाद इसको थोड़ी देर और चलाएंगे और उसके बाद इसमें वो भुने हुए ड्राई फ्रूट्स को ऐड करेंगे। ड्राई फ्रूट्स ऐड करने के बाद ना इसको थोड़ी देर और चलाएंगे। ये मान लीजिए कि दो मिनट और इसको हमें चला लेना है। तो आप तो आप लोग देख के ही समझ चुके होंगे कि ये हलवा बहुत ही टेस्टी बना है। आ, सही में ये हलवा बहुत टेस्टी बना था। इसका जो कंसिस्टेंसी आप लोग शादियों में जैसे बनते हैं ना, बिल्कुल सेम वैसे ही हलवा बनके मैंने तैयार किया है। देख के ही आप लोग के मुंह में पानी आ रहा होगा। वैसे अभी शादियों का सीज़न भी शुरू होने वाला है, आप लोग में से बहुत सारे लोग होंगे जिनको ये हलवा खाने को मिलेगा और मुझे भी शायद मिल सकता है। और अगर बाई चांस ना भी मिले तो कोई बात नहीं, आप लोग मेरी रेसिपी देख के फॉलो कीजिएगा और सेम मेरी तरीके से बना के तैयार कीजिएगा। और ट्रस्ट मी ये बहुत ही अच्छा इसका रिज़ल्ट आप लोग को मिलेगा। तो मैंने इसके ऊपर में थोड़ा सा और गार्निशिंग के लिए ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं।
मतलब पिस्ता और ये जो काजू है मैंने उसके ऊपर में थोड़ा सा और डाल दिए है। अब इसके ऊपर में थोड़ा सा और घी डाल दिया। आप लोग सोच रहे होंगे यार दीदी कितना देसी घी डालना है, यार मुझे तो बहुत पर्सनली पसंद है, आप लोग को नहीं पसंद तो आप लोग थोड़ा सा इसको कम भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने बहुत यम्मी और बहुत इजी वाला मूँग दाल का हलवा का रेसिपी आप लोग के साथ शेयर किया है। देखिए ये सामने से कितना यम्मी दिख रहा है। मैंने कुछ ऐसे सिनेमेटिक शॉट्स लिए हैं आप लोग के लिए, तो आप लोग देखिए, एंजॉय कीजिए। बस देख के एंजॉय नहीं करना है, इसको बनाना भी है और बना के मेरे कमेंट बॉक्स में आके बताना है कि इसका रिजल्ट आप लोग को कैसे मिला। सो Friends, उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी है। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन में क्लिक कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय जगन्नाथ।